नमस्कार दोस्तों, मैं शिव ब्रज हिंद आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की डेट में सब लोग अपने आप को बेहतर प्रदर्शित करने के लिए, बेहतर दिखाने के लिए ब्रांडेड चीज़ों पे जो है मरते हैं। मतलब चाहते हैं कि ब्रांडेड कपड़े पहने, ब्रांडेड वॉच पहने, हेयर स्टाइल अच्छी हो, शूज़ ब्रांडेड हो। क्या ब्रांडेड पहनने से आपकी ब्रांड बनती है? दोस्तों, मैं आपको जो बताने वाला हूं, ये जो ब्रांड मैं बताने वाला हूं, इससे आपका जो वर्तमान के साथ साथ जो फ्यूचर है वो ब्रांड निश्चित रूप से बन सकता है। ब्रांड में सबसे पहली बात है, हमारी जो आवाज है वो मधुर होनी चाहिए। वो गाली गलौज के लिए नहीं बनी है, मधुर शब्द के लिए बनी है, प्रार्थना के लिए बनी है, प्रेयर के लिए बनी है। दूसरा, जो हमारा हृदय है उसमें सभी के लिए प्रेम रहना चाहिए, जाति धर्म क्षेत्र से ऊपर उठकर ये मानकर कि सभी ईश्वर की संतानें हैं, हृदय में प्रेम रहना चाहिए, ये ब्रांड है। उसके साथ साथ जो हाथ होते हैं किसी को मारने के लिए नहीं है, this are the for the charity, ये दान के लिए है, सेवा के लिए है, सहयोग के लिए है, ये ब्रांड है हाथ का। जो आंख है, ये आंख घूरने के लिए नहीं है, गलत दृष्टि के लिए नहीं है, क्रोध के लिए नहीं है, ये आंख सिंपैथी के लिए है, सहानुभूति के लिए है। अगर किसी को देखे तो सहानुभूति रहे, दुख रहे तो सहानुभूति रहे, अगर कोई सुख में है तो संतुष्टि मिले, आंख को संतुष्टि मिले। These are the brands. उसके साथ साथ हमारे जो दोस्त, सिंपैथी के साथ साथ हमारा जो चेहरा है, हमेशा टेंशन में नहीं, उसकी मुस्कान उसकी ब्रांड है, उसकी स्माइल उसकी ब्रांड है। दोस्तों, हमेशा मुस्कुराते रहो, चाहे सुख आए या दुख आए। सुख दुखे समाकृत्वा लाभो लाभा जया जयो तथो युद्धाय युजस्वम नैवम पापम वापसी। ये श्री कृष्ण कहते कि सुख दुख का त्याग कर, जय पराजय की चिंता छोड़कर अपना कर्म करो अर्जुन, और निश्चित रूप से तुम जो है जीत के भागीदार होगे और क्या कहते हैं, धर्म के अधिकारी होगे। बुद्ध भी यही कहते थे कि सुख या दुख हमारी हमारी विचारधारा बन गई है, ये सिर्फ विचार की प्रवृत्तियां हैं, उससे शरीर पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता। सिर्फ हम अपने मस्तिष्क में जो है एक विचार बना लेते हैं, वो घूमने लगता है, तनाव लेने लगते हैं, जबकि ऐसा कुछ है नहीं। दोनों को समान मान के जीवन जीना चाहिए। तो ये जो पांच ब्रांड है, आप कलाम साहब को जानते हो ना, कलाम साहब का सम्मान कौन नहीं करता, कौन ब्रांड नहीं करता भाई। दो ही दो ही तीन कपड़े रखते थे, दो ही तीन जूते रखते थे, सिंपल रहते थे, क्या उनकी ब्रांड नहीं है? उनकी ब्रांड किससे कम है? लाल बहादुर शास्त्री जी फटी धोती में चले जाते थे, क्या उनकी ब्रांड नहीं है? हमारे जो हमारे जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब रहे हों, या राजा राम मोहन राय रहे हों, या फिर हमारे भगत सिंह रहे हों, या फिर हमारे आजाद जी रहे हों, जितने महापुरुष रहे उनकी क्या ब्रांड नहीं है? क्या वो लाखों रुपए का सूट बूट पहनते थे क्या? नहीं। तो जो ब्रांडेड चीजें हैं वो पांच हैं, उनको फॉलो कीजिए, जीवन निश्चित रूप से सुधार होगा और आगे बढ़ाइए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, love you all dear.